Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे contract एंड अकाउंट्स के अंडर में जो चैप्टर है procedure of execution of works के अंडर में टॉपिक है PWD procedure of initiating the works. तो कौन कौन सा काम करना पड़ता है procedure of initiating the works, क्या क्या शुरुआती काम हम लोग कैसे कर सकते हैं PWD के अंडर में, शुरुआती काम कैसे होता है, काम का शुरुआत जो होता है इनिशिएटिंग जो होता है वो PWD में कैसे होता है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि तीन तरीके से करते हैं, एक Administrative approval, दूसरा Technical sanction एंड तीसरा Budget provision. तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि जो Organisational structure है उसके अकॉर्डिंग वर्क होता है, इनिशिएटिंग जो होता है वर्क्स का PWD के अंडर में उसी के अकॉर्डिंग होता है। तो कैसे होता है, सपोज अगर हमको कहीं पर नेशनल हाईवे को फोर लेन है और वहाँ सिक्स लेन में चेंज करना है, तो चीफ इंजीनियर जो है ये अप्रूवल देता है। तो कैसे होगा, तो Organisational structure में सबसे पहले ऊपर में क्या होता है, government होता है। इसके बाद क्या होता है, चीफ सेक्रेटरी होता है, government का सेक्रेटरी होता है या फिर डिप्टी सेक्रेटरी होता है। इसके बाद चीफ इंजीनियर होता है, इसके बाद सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर होता है, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर होता है, असिस्टेंट इंजीनियर होता है, जूनियर इंजीनियर होता है। तो ये सब उसी के अकॉर्डिंग जो है काम का इनिशिएटिंग, वर्क का इनिशिएटिंग होता है PWD में। तो सबसे पहले क्या करते हैं, Administrative approval. तो Administrative approval कौन करेगा, तो जो चीफ इंजीनियर है वो करेगा Administrative approval, या फिर जो नॉन टेक्निकल है सेक्रेटरी है government का, चीफ इंजीनियर उनको बताएंगे कि यहाँ पर किसी भी एरिया में जो है आप रोड बना दीजिए और रोड का पूरा अच्छे से वहाँ उस एरिया में रोड पहुँचा दिए, वो सिटी जो है वो कमर्शियल सिटी है, वहाँ पर बहुत सारा व्हीकल्स जो है आना जाना होते रहता है, कमर्शियल व्हीकल्स। तो इससे आपको क्या होगा कि रोड भी बन जाएगा, वहाँ आना जा आने जाने का फैसिलिटी भी बढ़ जाएगी और पब्लिक को बेनिफिट भी होगा। और तो government क्या करती है कि वो देख अपना बजट देखती है और उसी के अकॉर्डिंग वो अप्रूवल देती है। तो उससे पहले क्या करती है, चीफ इंजीनियर जो है बतलाते हैं कि अपना प्लानिंग करके देते हैं कि यहाँ पर रोड का ज़रूरत है। तो वो जो है चीफ इंजीनियर सुपरिटेंडिंग इंजीनियर को देते हैं कि हाँ ये प्लान कैसा है, कैसा रहेगा, आप इसके बारे में सोच के बताइए, एडवाइस दीजिए। फिर सुपरिटेंडिंग इंजीनियर जो है वो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को देते हैं, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर असिस्टेंट को, असिस्टेंट जूनियर इंजीनियर को। तो इसी टाइप से Organisational structure के अकॉर्डिंग ये वर्क का इनिशिएटिंग होता है। तो government सोचती है कि हमको रोड बनाने से क्या बेनिफिट है। तो रोड बना, बनाने के साथ साथ चीफ इंजीनियर एक एडवाइस देती है कि आप सिर्फ रोड मत बनाइए, रोड बनाने से सिर्फ पब्लिक को बेनिफिट होगा, government को कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो चीफ इंजीनियर अपना जो है एडवाइस देते हैं कि रोड का स्ट्रक्चर ऐसा बनाइए ताकि एक टोल प्लाजा का इस्टेब्लिशमेंट हो जाए। तो टोल प्लाजा एक इस्टेब्लिश्ड हो जाए और जो भी कॉमर्शियल व्हीकल्स उस सिटी में इंटर होगा तो उससे टोल टैक्स लिया जाएगा। तो वो जो टोल टैक्स है वो government को अर्निंग हो जाएगा उससे। तो टैक्स से government को बेनिफिट भी होगा और पब्लिक को भी बेनिफिट हो जाएगा कि उस सिटी में आना जाना इजी हो जाएगा, आसानी से लोग उस सिटी में आ जा सकते हैं। तो ये सब क्या है, इनिशिएटिंग ऑफ द work है। तो वो जो प्लानिंग करके दिया government को कि रोड का कंस्ट्रक्शन करना है, हाईवे का, और इस सिटी में कॉमर्शियल सिटी है और यहाँ पर जो बहुत सारे कॉमर्शियल व्हीकल्स आता है, तो उसके अंडर में क्या होता है, सिर्फ बना करके देने से नहीं होगा, प्लानिंग करके देने से नहीं होगा, एक Administrative approval होता है, इसके बाद Technical sanction होता है, इसके बाद Budget provision होता है। तो Administrative approval क्या होता है कि Administrative approval के अंदर में फाइनेंशियल पावर डिटर्मिनेट किया जाता है। हर ऑफिस हेड को या डिपार्टमेंटल हेड को उसके फाइनेंशियल पावर के अकॉर्डिंग ही खर्च करने का राइट है, या फिर ज़्यादा खर्च अगर किया जाता है तो फंड के एबिलिटी के अकॉर्डिंग ही खर्च करना चाहिए। अगर ज़्यादा खर्च किया जाता है तो वो government से अप्रूवल लेती है कि हमको इस बजट में इससे ज़्यादा खर्चा आ रहा है। तो सबसे पहले क्या होता है कि जब रोड का प्लानिंग होता है कि ये करना है तो government अप्रूवल करती है कि हाँ आपका जो प्लानिंग है ये हमको सही लग रहा है, तो कैसे करना है आप हमको इतना देर के अंदर में, इतना डेज के अंदर में बताइए। तो चीफ इंजीनियर क्या करती है कि वो सुपरिटेंडिंग इंजीनियर को ये इस प्लान के बारे में बतलाता है और वो अपना टास्क देता है कि ये काम आपको इतना दिन में करके हमको दिखाना है, तो इसके बारे में पूरा डिटेल्स आपको देना है। तो उसके बाद क्या होता है कि जो सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर है वो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को, इसके बाद एग्जीक्यूटिव इंजीनियर असिस्टेंट इंजीनियर को, असिस्टेंट इंजीनियर जूनियर इंजीनियर को ग्राउंड रिपोर्ट तक जा कर के उसके बारे में पूरा डिटेल्स में जो नेचुरल फीचर्स है उसके बारे में पता लगाने के लिए बोलता है कि यहाँ पर जो रोड का कंस्ट्रक्शन होगा तो टोल ब्रिज जो हम लेंगे तो अर्निंग होगा कि नहीं होगा, कैसा रहेगा ये प्लान, तो वो फिर सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर चीफ इंजीनियर को अपना एडवाइस देती है और government इसको Administrative approval देती है। तो इस Administrative approval देने के बाद क्या होता है कि हाँ government को ये प्लान अच्छा लगता है कि हाँ ये सही है, तो government Administrative approval दे देती है। इसके बाद क्या होता है Technical sanction. तो Technical sanction में क्या होता है कि जो ये प्लानिंग हुआ कि हाँ अब रोड का कंस्ट्रक्शन करना है और टोल ब्रिज वहाँ पे इस्टेब्लिश करना है ताकि अर्निंग होगा, तो उसमें कितना बजट कितना कॉस्ट आएगा। तो Technical sanction में इसी को हम लोग देखते हैं कि कितना बजट, कितना खर्च आएगा Technical sanction में। तो वो जो रोड का कंस्ट्रक्शन होगा तो कितना खर्च आएगा, तो उसका एस्टिमेट किया जाता है chief engineer, superintending engineer, executive engineer and जो है असिस्टेंट इंजीनियर, जूनियर इंजीनियर, ये सब मिल करके ये पूरा एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग करती है कि कितना खर्च आएगा। तो Administrative approval के बाद Technical sanction होता है। Technical sanction हो जाने के बाद क्या होता है, Budget provision. तो जब Technical sanction में बतलाया जाता है कि सपोज तीन हज़ार करोड़ रुपया उस रोड का कंस्ट्रक्शन करने में लगेगा, तो इसके बाद government अपना बजट देखती है। तो Budget provision में क्या होता है कि जो बजट जो है हर एक बार पास नहीं होता है, तो या तो एक साल के लिए होता है या दो साल के लिए या पाँच साल के लिए होता है। तो उस पाँच साल के अंडर में government देखती है कि हमारा PWD department के लिए कितना बजट है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही रोड का कंस्ट्रक्शन करना है, PWD के अंडर में और भी बहुत सारा रोड का कंस्ट्रक्शन करना है और भी बहुत सारा काम है, तो उस कंडीशन में वो अपना बजट देखती है government. तो अगर उसको लगता है government को कि नहीं ये बजट हमारा जो इन्वेस्ट होगा तो उससे ज़्यादा है, तो वो फिर उस पर क्या करती है, री एडवाइस री एडवाइस लेती है। जो चीफ इंजीनियर है, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है, superintending engineer, assistant engineer, junior engineer, इस सबसे पूरा री एडवाइस एडवाइस लेती है और पूछा जाता है कि ये कॉस्ट जो है ये हमारे लिए बेनिफिट रहेगा जो बजट इतना है, तो उसके अकॉर्डिंग ही वो Technical sanction करती है, तो एस्टिमेट हो जाता है। तो Budget provision में क्या होता है कि government का जो बजट होता है पाँच साल के अंदर का या फिर एक साल के अंदर का, उसके अकॉर्डिंग वो खर्च करती है। तो Administrative approval में क्या होता है कि प्लानिंग किया जाता है और उसको बतलाया जाता है government को कि ये काम कैसा रहेगा। तो इसके बाद जब government को काम अच्छा लगता है तो वो Technical sanction करता है, एस्टिमेट करता है कि कितना खर्चा आएगा। Technical sanction के बाद government अपना बजट देखती है कि बजट हमारा पाँच हज़ार करोड़ है और ये जो कॉस्ट आ रहा है ये तीन हज़ार करोड़ है, तो ये हमारा प्लानिंग सही होगा, तो government बजट पास कर देती है। तो अभी तक हम लोग सिर्फ समझ रहे थे, अब हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं कि Administrative approval क्या होता है, Technical sanction क्या होता है, Budget provision क्या होता है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले Administrative approval. तो फर्स्ट पॉइंट जो है हमारा, फॉर एनी वर्क और project required by a department an approval और sanction of the competent authority of the department with respect to the cost and the work that is necessary at first instance. For any work और project, किसी भी प्रोजेक्ट या वर्क के लिए जो रिक्वायर्ड होता है डिपार्टमेंटल एंड अप्रूवल और sanction of the competent authority. तो कोई भी सैंक्शन या अप्रूवल होता है तो वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से होता है Administrative approval. तो ये कौन करेगा, या तो सेक्रेटरी करेगा या फिर डिप्टी सेक्रेटरी करेगा। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग, Administrative approval denotes the formal acceptance by the department concerned of the proposal and after the administrative approval is given the engineering department PWD takes up the works and prepare details design plans and estimate and then execute work. और क्या करती है Administrative approval होने के बाद government जो है अपना प्लानिंग करती है, डिजाइन करती है, एस्टिमेट करती है and then execute work, work execute करती है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग Technical sanction. तो Technical sanction क्या होता है वो हम लोग देखते हैं। Technical sanction में अभी हम लोग डिस्कस किए कि जो एस्टिमेटिंग होता है, कॉस्टिंग होता है, उसके बारे में government को प्लान करके बताया जाता है कि इतना खर्च आएगा। तो लैंग्वेज में देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, it means the sanction of the details estimate, design, calculate quantities, work rate and cost. Same चीज़ है of the work by the competent authority of the engineering department. तो वही चीज़ है जो अभी हम डिस्कस किए कि कितना कॉस्ट आएगा उसके बारे में Technical sanction में, अ, कितना कॉस्ट आएगा, हमारा बजट क्या है, उसके अकॉर्डिंग Technical sanction में हम लोग क्या करते हैं, एस्टिमेट एंड कॉस्टिंग करते हैं। Next point, after the technical sanction of the estimate is given then only the work is taken up for construction. तो कंस्ट्रक्शन जो है क्या आता है, तो after the technical sanction of the estimate is given then only the work is taken up for construction.
तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, तो वो होगा Budget provision. तो उससे पहले हम लोग जानते हैं कि Technical sanction का जो पावर होता है वो इसके पास कितना होता है। तो चीफ इंजीनियर जो है उसके पास फुल पावर्स होता है, वो कितना भी बजट आप दीजिए वो अपना बजट के अकॉर्डिंग वो एस्टिमेट एंड कॉस्टिंग एक बार डीपीआर चेक करके वो देख लेते हैं कि हाँ कितना बजट है, वो उसके पास फुल पावर रहता है बजट पास करने का। से सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर जो होता है तो वो sanction up to rupees fifteen lakh, पंद्रह लाख तक वो सैंक्शन कर सकता है। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के पास पाँच लाख सैंक्शन करने का राइट है, उसके पास पाँच लाख सैंक्शन करने का पावर है। तो अब हम लोग देखते हैं Budget provision. तो Budget provision क्या है? तो Budget provision में आपको हम बता ही दिए कि जो government के पास बजट होती है और जो प्लानिंग करके दिया गया कि हाँ ये रोड में इतना खर्च आएगा, इतना कॉस्ट आएगा, तो उसके अकॉर्डिंग government देखती है कि पाँच साल का बजट से कहीं ज़्यादा तो नहीं हो रहा है या फिर ये बजट बहुत कम है, तो उसके अकॉर्डिंग और दूसरे जगह भी कंस्ट्रक्शन वो करना चाहती है। तो Budget provision में हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं। After the need of the project and the approval, a project report is prepared in which raw material, organisational setup and total cost required for execution of project and mentioned. वही चीज़ है जो अभी हम आपको बतलाए कि जो कॉस्ट होता है उसके अकॉर्डिंग government अपना बजट देखती है। Then according to five years plan in the budget provision for such type of project financed is sanctioned, sanctioned after the administrative approval of the project. तो Administrative approval के बाद government जो है वो Technical sanction देखती है। इसके बाद Technical sanction में कितना कॉस्ट आता है उसके बाद ही वो अपना बजट के अकॉर्डिंग वो बिल पास कर देता है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि जो वर्क का इनिशिएट होता है PWD में वो कैसे होता है। तो सबसे पहले Administrative approval होता है, इसके बाद Technical sanction होता है, इसके बाद Budget provision होता है और काम स्टार्ट हो जाता है। जो भी contract, कॉन्ट्रैक्टर को देना है दे दिया जाता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।